हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ राम और एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल RPDEBTECH में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के फॉर्म भरना प्रारंभ हो गए हैं। इसके लिए क्या नोटिफिकेशन जारी हुआ है जानने के लिए इस वीडियो में बने रहिए। फ्रेंड्स, अगर हमारे यूट्यूब चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं ये शानदार वीडियो। तो चलते हैं अपने क्रोम ब्राउज़र में और देखते हैं क्या नोटिफिकेशन आया है और फॉर्म कैसे भरना है। फ्रेंड्स, अगर फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें और फ्रेंड्स, मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑफिशियल लिंक शेयर कर दूंगा, वहां से आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा प्राथमिक शिक्षक के लिए पात्रता परीक्षा 2020 के अनुक्रम में मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग एवं मध्य प्रदेश शासन जनजातीय कार्य विभाग द्वारा प्राथमिक शिक्षक के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा 2020 के संबंध में सूचना जारी हुआ है। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा विज्ञापन क्रमांक तेरह स्लैश दो हज़ार उन्नीस बीस के माध्यम से पूर्व में माह पर जनवरी फरवरी 2020 में उक्त परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र भरवाए गए थे, जिसकी परीक्षा माह मार्च 2022 में प्रस्तावित है। मध्य प्रदेश शासन जनजातीय कार्य विभाग से प्राप्त प्रस्ताव अनुसार उनके विभाग के रिक्त प्राथमिक शिक्षक के पदों हेतु भी पात्रता परीक्षा का आयोजन किया जाना है, जिसके परिप्रेक्ष्य में मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षक के लिए पात्रता परीक्षा 2020 के अनुक्रम में दोनों विभागों मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग एवं मध्य प्रदेश शासन जनजातीय कार्य विभाग हेतु प्राथमिक शिक्षक के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा 2020 के लिए केवल नवीन आवेदकों से ऑनलाइन आवेदन पत्र पीईबी के आधिकारिक वेबसाइट www.peb.mponline.gov.in के माध्यम से दिनांक चौदह बारह दो हज़ार इक्कीस से अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस तक आमंत्रित किए जाएंगे। दोस्तों, यहाँ पर केवल नवीन आवेदकों के लिए ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो जो पुराने हमारे साथी फॉर्म भर चुके हैं उनको इसमें दोबारा से फॉर्म नहीं भरना है। इस अवधि में भरे गए ऑनलाइन आवेदन पत्रों में संशोधन दिनांक दो एक दो हज़ार बाईस तक किया जा सकता है। तो इस अभी जो नवीन आवेदन भरे जाएंगे उनके सुधार दो एक दो हज़ार बाईस तक किया जा सकता है। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2022 हेतु पूर्व में माह जनवरी फरवरी 2020 में आवेदित अभ्यर्थी को पुनः आवेदन भरने की आवश्यकता नहीं है। पूर्व में भरे गए एवं नवीन भरे जाने वाले आवेदन पत्र दोनों विभागों के पदों हेतु मान्य होंगे। तो पुराने भरे हुए साथियों को किसी भी प्रकार से कोई फॉर्म में करेक्शन नहीं करना है अभी और ना फॉर्म भरना नहीं है। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में अर्हताकारी अंक प्राप्त करने मात्र से किसी पद में विशेष पर पद विशेष पर भर्ती का दावा नहीं किया जा सकेगा, क्योंकि प्राथमिक शिक्षक के पद पर नियुक्ति की विभिन्न पात्रता शर्तों में से यह परीक्षा सिर्फ एक शर्त की ही पूर्ति करेगा। परीक्षा के संबंध में अन्य विस्तृत जानकारी एवं परीक्षा तिथि हेतु दिना नियम पुस्तिका दिनांक दो बारह दो हज़ार इक्कीस को पीईबी की वेबसाइट W W dot P E B dot M P dot G O V dot in पर अपलोड की जाएगी। विज्ञापन क्रमांक तेरह दो हज़ार इक्कीस मध्य प्रदेश माध्यम के द्वारा यहाँ पर जारी किया गया है। तो ये देख पा रहे हैं और इसके बाद हम चलते हैं अपने एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट पर और देखते हैं किस तरह से फॉर्म भरना है। तो हम आ गए हैं अपने क्रोम ब्राउज़र पर और यहाँ पर मैं सर्च कर देता हूँ एमपी ऑनलाइन। तो मैंने यहाँ पर एमपी ऑनलाइन सर्च कर दिया है फ्रेंड्स और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एमपी ऑनलाइन का ये जो फर्स्ट लिंक है, यहाँ पर आपको क्लिक करके और इसमें एंटर कर देना है। इस तरह से आप एमपी ऑनलाइन के साइट में विजिट कर पाएंगे। और इसके बाद आप इसको अगर मोबाइल से देख पा रहे हैं तो इसको आप डेस्कटॉप मोड पर ऑन कर दें और इसके बाद आप यहाँ से नागरिक सेवाएं पर क्लिक करके आवेदन पर एंटर कर सकते हैं। इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको पीईबी के साइट पर जाना होगा और इसके पश्चात आपकी आगे की प्रक्रिया मैं बताता हूँ कि किस टाइप से नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हुआ है। तो मैं स्क्रॉल करके पीईबी की साइट जो यहाँ पर स्क्रीन में दिख रहा है, यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया। इसके पश्चात यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है और इस तरह से इसको स्क्रॉल करके आप देख पा रहे हैं यहाँ उम्मीदवार प्रोफाइलिंग विकलांग पंजीकरण का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पर आप अगर प्रोफाइल एमपी ऑनलाइन की ये जो पीईबी की साइट दिखाई दे रहा है, इसमें अगर आप पहले से प्रोफाइल पंजीयन नहीं कराए हैं तो यहाँ पर प्रोफाइल पंजीयन करा लें और उसके बाद ही आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो ई के वाई सी के माध्यम से आप इसको पूर्ण करके और मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा प्राथमिक शिक्षक के लिए पात्रता परीक्षा 2020 के अनुक्रम में मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग और मध्य प्रदेश शासन जनजातीय कार्य विभाग द्वारा प्राथमिक शिक्षक के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा 2020 के अनुसार फॉर्म भरे जा रहे हैं। ये आरंभ करने की तिथि 14 दिसंबर 2021 है। फॉर्म भरना प्रारंभ हो गए हैं दोस्तों और अंतिम तिथि 28 दिसंबर 2021 है। इससे पहले आप अपना फॉर्म पूर्ण कर लें और जो भी भुगतान है वो भुगतान भी पूर्ण कर लें। उसके पश्चात मैंने यहाँ पर क्लिक करके और यहाँ एंटर कर दिया हूँ और आप देख पा रहे हैं यहाँ पर अगर आपने ये आपको यहाँ पर इस तरह से इंटरफेस मिलता है तो आपको यहाँ पर चेक मार्क लगाना है। आपको मैं यहाँ हाईलाइट करके बता देता हूँ यहाँ पर, और इसके पश्चात आप इसको इससे आगे बढ़ पाएंगे। तो इससे पहले यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है नोटिफिकेशन, महत्वपूर्ण निर्देश, इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पर जारी हुआ है। ऑनलाइन आवेदन पत्र क्रमांक ऑनलाइन आवेदन जमा करने के पश्चात रखा जाना सुनिश्चित करें। मतलब आप फॉर्म भरते हैं तो वहाँ से जो प्रिंट आउट मिलता है उसको आप सुरक्षित रख लें, भविष्य में वो काम आएगा जब भी आप आपका आपको ज़रूरत पड़ेगा। जैसे कि एडमिट कार्ड निकालने के लिए सबसे पहले आपको उसी की ज़रूरत पड़ना है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के पश्चात नियम पुस्तिका में दी गई सुधार अवधि तक स्वयं आवेदक द्वारा इंटरनेट से अथवा एमपी ऑनलाइन के अधिकृत कियोस्क के माध्यम से अपने आवेदन पत्र में संशोधित किया जा सकेगा। यह सुविधा केवल ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की निर्धारित अवधि में परीक्षा शुल्क राशि का भुगतान कर सफलतापूर्वक भरे गए आवेदन पत्रों के लिए ही उपलब्ध होगा। मतलब जिसने शुल्क भुगतान कर दिया है उसी के लिए करेक्शन के लिए ऑप्शन आएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए ईमेल आईडी का होना अनिवार्य है दोस्तों। ईमेल आईडी आपको अनिवार्य है। ईमेल आईडी अगर आपका नहीं है तो ईमेल आईडी ज़रूर बनवा लें, क्योंकि भरे गए ऑनलाइन आवेदन पत्र में संबंधित समस्त जानकारी को ईमेल के माध्यम से अवगत कराई जाएगी। कियोस्क के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन भरने वाले अभ्यर्थियों हेतु एमपी ऑनलाइन का पोर्टल शुल्क रुपये साठ देय होगा। मतलब अगर आप एमपी ऑनलाइन से फॉर्म भरते हैं तो आपके परीक्षा के लिए इस फॉर्म भरने के लिए जो भी शुल्क रहेगा उसके अतिरिक्त एमपी ऑनलाइन के पोर्टल का शुल्क साठ रुपये अतिरिक्त शुल्क भुगतान होगा। और इसके अतिरिक्त अगर रजिस्टर्ड सिटीजन यूजर के माध्यम से लॉगिन कर फॉर्म भर भरते हैं तो पोर्टल शुल्क बीस रुपये मात्र देना होगा और आपका जो परीक्षा फॉर्म का शुल्क है वो अलग से होगा। और इसके पश्चात।
आप यहाँ आगे का जो ऑप्शन है यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसको क्लिक करते ही आपको एक नया इंटरफेस खुलेगा और यहाँ पर आप जो पूर्व में यहाँ पर देख पा रहे हैं, आप जो पूर्व में रजिस्ट्रेशन करवाए हैं, पंजीयन करवाए हैं, उस पंजीयन के माध्यम से यहाँ पर पंजीयन क्रमांक यहाँ पर एंटर करके और यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ एंटर करके और यहाँ पर जो कैप्चा है उसको एंटर करने के पश्चात आप इस साइट में विजिट कर पाएंगे। और इसके पश्चात आपको यहाँ पर एक अन्य नोटिफिकेशन जारी हुआ है। यहाँ पर लिखा है अति महत्वपूर्ण नोट, प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 हेतु पूर्व में आवेदित अभ्यर्थियों को पुनः आवेदन भरने की आवश्यकता नहीं है। पूर्व में भरे गए एवं नवीन भरे जाने वाले आवेदन पत्र दोनों विभागों के पदों हेतु मान्य हैं। मतलब पहले से भरा हुआ फॉर्म आपका मान्य है दोस्तों, ये साइट में भी लिख के आ रहा है। और अगला नोटिफिकेशन लिखा है, यदि आवेदक आवेदन फॉर्म में वाइटल फील्ड नाम, पिता, पति का नाम, जन्मतिथि एवं माता के नाम आदि संशोधन करना चाहते हैं तो उन्हें अपना आवेदन फॉर्म को निरस्त कर नवीन आवेदन फॉर्म भरने की प्रक्रिया का पालन करना होगा दोस्तों। इसलिए पूर्व में फॉर्म भरे हुए को आपको किसी प्रकार से छेड़छाड़ नहीं करना है। अगर करेंगे तो आपको पुनः उसको रद्द करके भरना पड़ेगा, अन्यथा वाइटल फील्ड नाम, पिता, पति का नाम, जन्म तिथि एवं माता का नाम को छोड़कर अन्य सभी संशोधन हेतु संशोधन लिंक पर जाकर आवेदन फॉर्म को संशोधन करा सकते हैं। इसके लिए आवेदक को नवीन फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों यही नोटिफिकेशन है और इसके पश्चात जो भी अन्य जानकारी प्राप्त होता है हम आपको ज़रूर अवगत कराएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।